तो तो पिस्पला मार्वाहीम असलाम लाइटकम ठ्याहर है सब का उमीद करती हूं सब खरीए से होंगे आज हम लोग के चिकन कटर्स चाहर करेंगे जिसमें मैने तक्रीबन एक लो चिकन लिए है इसमें एक काफ पानी डो टीज़़न इसा का पेस्ट फाव टीश मुझा नमक दार के 15 मिट के लिए बॉयल किया है इसका पॉनी अच्छा से सुका के और इसको मैंने ठंडा करने के बाद इसको मैंने इसको चॉप्ट कर लिया है और ये मेरे पास बोन वारे चिकन थी आप बोनलेस भी ले सकते हैं ये मेरे पास चा पॉर्डर मसाले हैं रिषुग नमक पड़ियों originally एक तीसमोन पाइस्फ़ून काली मिमरच एक तीसमोन बुनापुट्वटा जीरा एक तीसमोन गर्म मसाला पैसा हुआ हाफ टीसमोन वाइड पेपर या श्पैद मिध्या BY कह सकते हैं एक तीसमोन चीछिली फ्लेक्स के दो हरी मिली बरी कटी हुए एक टीसफून लशन पेस्ट चार चमस बरी कटावा धनिया एक लिमो कहा रास एक टीसफूल सोय सास तो चलिए स्टार्ट करते हैं चिके आड़ का लियते हैं पिस्वरा मालवाहीम आलों एट कर लेते हैं इसना मेरहीम prophecy प्याज करें हैं टास को पर चौप भी कर सकते हैं anyway तो मिल subsidi इद नम्मक एक तीसस्फे काली मेरच एक तीसस्फोन बुना कुटा जीरा एक प्रिष्फवा अगरह मुष्आ नमक मिर्च आप अपने टेस्की साफ से डाल सकते हैं यह बरी कटावा दनिया और एक टीस्पून पीसा हुआ लसन बरी कटी हुई दो हरी मिर्च इनको भी आट कर लेते हैं उसाइब कर लेती हैं स्वार्ती आंसे संटेट Nä स्टेट कर लेती हैं स्टेट इसका है यह आपने डियां अब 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 अंडे को फैंट लेते हैं दो चुटके नमक एर कर लिए तो अंडों हमने अच्छे से फैंट लिया है थोड़ा सा हम ऐसे है आइल हाथ पे लगाएंगे एक हम ऐसे एक पोशिन लेएंगे इसका है आप पुट़ी पिस Онडे का साइस राख सकते हैं और अगर आप या और अन्युए प्रेद के अंडो में डिप कर लेते हैं इसके हमारा ही ऐसे हम डिप किये और हम इसे प्रेडगरम रगाएंगे यह पैंको प्रेडगरम है अगर आप यह वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं बहुत अच्छे बने हुए है मार्शाला तो इस तरह यह मैंने एक त्यार कार लिए इसी तरह मैं सारे बना के तुम्हें आपसी मिलती निशाला तो इसी तरह अगर आप चाहें तो इनको फ्रीज का लीजिएगा इनको यह डबे में ऐसे एक एक डाल के उपर ऐसे प्लास्टिक शीर डाल दीजिएगा फिर दूसरी उपर तैर रग सकें तो फिर आपके पास इंशाला जे सेफ रहेंगे जब आप चाहें फ्राइगार करके तो सर्फ कर सकते हैं तो अब हम इने फ्राइगार लेते हैं जूले को आन का लेते हैं इसमारा ही मीडिम आंच पे ज्यादा तेज आंच आपने नहीं रखनी बस सारा कुछ पका तो इन्हें एक एक करके डालते जाएंगे बहुत कर फुली होके तो आपने कटलन्स को डालना है एक पलब से पहले एक दो मिन्ट हमने इनने रखना है जब वो गोल्डन कलर आ जागा पिर आम इनकी साइड चेंज करेंगे तो देखिए जहां पे एक दो मिन्ट होई है इने इसे तरह से भी हम इने एक से दो मिन्ट ही पकाएंगे तो देखिए दोनों दरह से माशाला बहुत यह अच्छा गोल्डन कलर आ गया इनका बहुत अच्छा से त्यार हो गया यह तो चुले को मैं यहां पे बाल का देती हूं और इनको हम नकाल लेते हैं पिस्म्राम अल्व कि देखिए माशाला कितना अच्छा गोल्डन कलर आया ने इनके उपर तो लेजिए चिकन और आलो के कटरट्स त्यार होगी हैं माशाला बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही चूजी और बहुत ही मज़ेदार माशाला जबदस त्यार हुए हैं तो आप लोग जरूर ट्राइ हैं तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब किया करें और लाइक भी किया करें और अपने दोस्तों घर वालों के साथ शेयर किया करें मेरे वीडियो मुझे आपके स्पोर्ट की बेहर जरूरत है मुझे आपसा बेहन बायों के स्पोर्ट की बड़ी सा जरूरत है इसलिए आप अजाज़त दें, इंशाला एक जल्दी नई वीडियो लेके होंगे आपके लिए तो वो तब तक के लिए अजाज़त दें अपना बहुता ह्यार रखें अल्लाफीज, असलम लेको